प्रेगनेशी में ऐसा होना बहुत ये आम बात है लेकिन क्या आप जानते हैं कि नाभी में दो बूंद तेल लगाने से आपको कितने फाइदे मिलते हैं और नाभी में तेल लगाने के फाइदे केवाल एक स्वस्त वैक्ति को नहीं बलकि प्रेगनेंट महिला को भी मिलते हैं नाभी में डालने के लिए आप सरसो, नारियल, ओलीव, ओयलादी के तेल का इस्तमाल कर सकते हैं तो आईए आज हम आपको इस वीडियो में प्रेगनेसिक दोरान नाभी में तेल डालने से कौन-कौन से फायदे मिलते हैं इस बारे में बताने जा रही हैं इनफेक्शन से बचाओ, नाभी में तेल लगाने से नाभी में गंदकी का जमाओ नहीं होता हैं जिससे प्रेगनेसिक दोरान मावे बच्चे दोनों को इनफेक्शन की समस्था से बच्चे रहने में मदत मिलती हैं दर्द करता है दूर प्रेगनेसी के दोरान पेट दर्द जोडों के दर्द पैरों में दर्दादी की समस्या होना बहुत आम बात होती है लेकिन एक उपाय करके प्रेगनेंट महिला इन सभी परेसानियों से निजात पा सकती है और इसके लिए महिला को रोजाना अपनी नाभी में तीन से चार परेसानी होती है दूर प्रेगनेसी के दोरान बोडी में होने वाले हार्मोनल बदलाव के कारण महिला की पाचन किरिया धीमी पड़ जाती है जिसके कारण का बज एसी परेसानिया महिला को हो सकती है ऐसे में नाभी में तेल डालना प्रेगनेंट महिला के लिए बहुत फा उर्जा मिलती हैं। नावी को उर्जा का केंद्र माना जाता है। साथ ही नावी शरीर की परकिरियाओं को बहतर तरीके से काम करने में मदद भी करती है। नाभी में तेल डालने से गर्बवती महिला की स्कीन को भी पोसन मिलता है जिससे गर्बवती महिला को प्रेगनेंसी के दोरान स्कीन की कोमलता को बरकरार रखने में मदद मिलती है साथी होट फटने बाल जड़ने जैसी परेसानी से भी प्रेगनेंट महिला को निजात पाने में मदद मिलती है तो यह हैं कुछ फायदे जो प्रेगनेंट महिला को नाभी में तेल लगाने से मिलते हैं यदि आप भी प्रेगनेंट हैं तो आपको भी ऐसा जरूर करना चाहिए ताकि आपको भी प्रेगनेंसी के दोरान सररिक प्रेसानियों से आराम मैसूस होने में मदद मिल सके दोस्तो अगर आपको हमारा याई वीडियो अच्छा लगाओ तो इसे लाइक करें और जाद से जाद से शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें